Welcome dear students, ये एग्जामिनर का फेवरेट टॉपिक है वॉइड एंड वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट पर क्वेश्चंस पूछना। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट हम लास्ट डे डिस्कस किए थे। एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो सीज हो जाता है, एनफोर्स नहीं करा सकते, तो उसे हम वॉइड कहते हैं। और कब होता है वॉइड? उस समय होता है जब ये सीज होता है, एनफोर्सेबल नहीं करा सकते। हमने डिस्कस किया था अगर फायर लग गया है, अगर किसी का डेथ हो गया है। वॉइडेबल क्या है? एक पार्टी के पास ऑप्शन है कि वो परफॉर्मेंस नहीं करे, वो परफॉर्मेंस करने से इनकार कर दे। और कमाल की बात देखो, ये भाई साहब ए जो है परफॉर्मेंस करने से इनकार कर रहा है और भाई साहब बी के पास इतना पावर नहीं है कि वो जाके एनफोर्स करा ले, तो ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल हो जाएगा, मतलब अवॉइडेबल। अपने बोलते हैं ना अवॉइड कर रहा है मेरे को, तो ये अवॉइड कर रहा है, मतलब ये परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है, जा मैं परफॉर्म नहीं करता। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्स तो हो ही नहीं सकता, कैन नॉट, मगर ये एनफोर्स हो सकता है। जो अग्रीव्ड पार्टी है, जिसकी बेटी को किडनैप कर लिया गया है, वो भाई साहब ने परफॉर्मेंस कर दिया तो हो गया कॉन्ट्रैक्ट। मगर अगर वो किसी भी सिचुएशन पे हिम्मत करके पुलिस उसकी बेटी को रिकवर कर लिए, अब वो परफॉर्मेंस नहीं करना चाहता है, तो अदर पार्टी जो है उसके पास इतना हिम्मत नहीं होगा कि वो जाके जज को बोले कि जज साहब, जज साहब देखिए ना, मैंने इसकी बेटी को किडनैप किया था, 25 लाख रुपया में इसने साइन किया था 2 करोड़ का घर को, और देखो ना जज साहब। तो जज बोलेगा ए खामोश। अब जो कल तक कॉन्ट्रैक्ट वैलिड था वो वॉइड क्यों हो गया? अगर देश ने कुछ कानून बदल दिया है तो वॉइड हो सकता है कल तक जो वैलिड था, या कोई ऐसा सर्कमस्टांसेस जो beyond the contemplation of the parties है, जैसे हमने डिस्कस किया था फायर लग गया, या डेथ हो गया, ये दो तो है। और अगर लॉ में चेंज आ गया है, अगर देश का कानून बन गया है कि अभी एक महीने तक जितने भी शुगर कॉन्ट्रैक्ट्स है उसको होल्ड कर दो, हो सकता है शुगर को लेकर ब्लैक मार्केटिंग चल रहा हो, देश ने एक नया लॉ बना दिया है, तो वो सारे कॉन्ट्रैक्ट कल तक जो वैलिड थे वॉइड हो जाएंगे। अब यहां पर वॉइडेबल कब हो रहा है? जब कॉन्सेंट फ्री नहीं था, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या परफॉर्म हो सकता है? नहीं जी, कैन नॉट। मगर अग्रीव्ड पार्टी, जिसके साथ धोखा हुआ है, जिसका फ्री कॉन्सेंट नहीं है, उसे अग्रीव्ड पार्टी कहते हैं। कुछ एक्ट करना चाहिए था, अगर वो साइलेंट है और दूसरा पार्टी जो गलत है उसको पता है कि ये साइलेंट ही रहने वाला है, तो कमाल की बात देखो, वो गलत इंसान भी स्यू कर सकता है सही इंसान को कि अरे भैया परफॉर्मेंस कर। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट में क्या कोई लीगल रेमेडी है? क्या लॉ या जज साहब कुछ हेल्प कर सकते हैं? नहीं। मगर वॉइडेबल में जिस भाई साहब का कॉन्सेंट फ्री नहीं था उसको एक अधिकार मिलता है, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करने का अधिकार। रिसेंड मतलब कैंसिल। मगर ये कॉन्ट्रैक्ट रीजनेबल टाइम पे आपको एक्शन लेना होगा। अगर ये कैंसिल हो जाता है तो ये बन गया वॉइड, और अगर नहीं होता है तो ये परफॉर्मेंस हो जाता है तो ये बन गया वैलिड। इसी प्रकार से एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन कि void agreement and illegal agreement में क्या फ़र्क है। वॉइड अग्रीमेंट कोई ज़रूरी नहीं है कि वो इलीगल होगा। वॉइड अग्रीमेंट देश का कानून उसे मना नहीं करता है, नॉट फॉरबिडन। वॉइड अग्रीमेंट में कोई पनिशमेंट नहीं है। वॉइड अग्रीमेंट्स के साथ अगर कोई जुड़ा हुआ अग्रीमेंट है जिसको हम कोलैटरल कहते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, नॉट नेसेसरी कि वो भी वॉइड हो, वो वैलिड हो सकते हैं। इलीगल अग्रीमेंट जो है, इलीगल, इलीगल मतलब देश का कानून जो है, देश का कानून मना करता है, देश का कानून मना करता, उसके बाद भी तुम लोगों ने अग्री कर लिया आपस में। देखो यही बात है, हम आपस में एक दूसरे को क्या प्रॉमिस करें, ये तो जज साहब आप देखने वाले नहीं है ना, हमने कर दिया प्रॉमिस, मगर आपने प्रॉमिस किया किसी का घर लूटने का, बैंक लूटने का, मर्डर करने का, गलत काम करने का, जो इलीगल है, ऑलरेडी इंडियन पीनल कोड में लिखा हुआ है ये सब काम गलत है, पुलिस अरेस्ट कर सकती है, सजा हो सकती है, वो काम कर रहे हो तो इलीगल अग्रीमेंट जो है वो तो हमेशा वॉइड होगा। एनफोर्स तो कभी भी जज नहीं बोलेगा अरे वो पैसा ले लिया 5 लाख रुपया मर्डर करने का, कर दे, तेरे को 5 लाख मिल गया ना, तेरे को 5 लाख मिल गया। तो ये एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट, याद है हमने पढ़ा था कि एक पार्टी ने कर दिया, दूसरे पार्टी को काम करना बचा है, तो जज बोलेगा ओ this is executory contract, please execute your promise. क्या जज साहब ऐसा बोलेंगे? नहीं, नहीं, नहीं। सो इलीगल अग्रीमेंट कानून के तहत फॉरबिडन है, मना है। इलीगल अग्रीमेंट कर रहे हो सज़ा हो सकती है, और इलीगल अग्रीमेंट से कोलैटरल अग्रीमेंट जो है उसके साथ कुछ भी जुड़ा हुआ है तो वो भी गलत है। अनएनफोर्सिएबल कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट अच्छा खासा गुड है मगर कुछ टेक्निकल डिफेक्ट है। क्या डिफेक्ट है? राइटिंग नहीं था, टाइम लिमिटेशन हो गया, ठीक है। सो ऐसे सिचुएशन पे हम कहते हैं अनएनफोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट। क्या एक पार्टी सू नहीं कर सकता है या दोनों नहीं कर सकते हैं, इसका वैल्यू ख़त्म हो गया है, अनएनफोर्सेबल, पावरलेस हो गया ये। एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट, एक्सप्रेस मतलब मन की बातों को व्यक्त करो भाई। सो वो व्यक्त कैसे होता है? वो वर्ड्स में हो सकता है, राइटिंग में हो सकता है, ठीक है। सो उसे हम कहते हैं एक्सप्रेस। इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट्स, ये इम्प्लीकेशन से आता है। ये कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्टेंस में आया इम्प्लीकेशन से। इम्प्लीकेशन मतलब अरे भैया conduct of parties, conduct of parties मतलब अब देखो कूली भाई साहब आपका लगेज उठाते हैं, कूली यूनिफॉर्म में, तो आपको पता है कि कूली है, लगेज उठा रहा है, बाहर तक लेकर जाएगा, तो ये इम्प्लाइड है, ये तो समझ में आ रहा है कि कूली को कुछ पैसा देना है। तो कूली ने क्या आपको कुछ कहा? कूली साइलेंट था। आपने कुछ कूली से कहा, आप भी साइलेंट थे। मगर साइलेंट साइलेंट में आप बोलोगे कि कोई ऑफर नहीं था, कोई एक्सेप्टेंस नहीं था, तो कॉन्ट्रैक्ट कैसे हुआ, जा कूली मैं तेरे को पैसे नहीं देता हूँ, ऐसा नहीं होता है। तो इस सिचुएशन पे कंडक्ट ऑफ पार्टीज, अगर आपको पैसे नहीं देने थे तो आप कूली को मना कर देते। सिमिलरली आप बस में चढ़ते हो, आपको पता है कि टिकट का पैसा लगेगा। आप किसी रेस्टोरेंट में कॉफ़ी पी रहे हो और बाद में जब बिल आया तो आप बोलते हैं अरे भाई कोई कॉन्ट्रैक्ट थोड़ी ना था। ऐसा नहीं होता है, ये इम्प्लाइड है कि पैसे देने हैं। सेम कॉन्सेप्ट इम्प्लाइड वाला है, मगर इम्प्लाइड में इंसानों के साथ डील हो रहा था। जब हम मशीन के साथ डील करेंगे, टैसिट हो गया ये। एटीएम मशीन के साथ आप जब भी कुछ डील कर रहे हो, राइट, सो साइलेंटली डील कर रहे हो। ऑक्शन में जब हैमर गिरता है कि ये घड़ी मिस्टर अग्रवाल को दी जा रही है पच्चीस हज़ार रुपये में, पच्चीस हज़ार एक, पच्चीस हज़ार दो, पच्चीस हज़ार तीन, और वो हैमर को गिरा दिया जाता है, तो ये कंफर्म हो गया कि अब बिडिंग ख़त्म और ये घड़ी अग्रवाल जी को दे दी जाएगी। क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट में एक्चुअल में कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, मगर ये रिजेंबल करता है कि जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, कोई इंटेंशन नहीं है। तो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि इंटेंशन होना ज़रूरी है, intention to create legal relationship. मगर इस सिचुएशन पे लॉ जो है, देश का लॉ जो है, ये एनफोर्स करता है, लीगल राइट है। बिना कोई इंटेंशन के कोई कॉन्ट्रैक्ट बना ही नहीं, कोई रियल कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। अरे भैया एक बात बताओ, पांच लाख रुपया कैश गुप्ता जी के घर पे देना था किसी को, मगर गुप्ता जी के घर पे नहीं देकर किसी ने मेरे घर पे दे दिया, और मैं कहूं कि ये लक्ष्मी माता की कृपा है, लक्ष्मी मां मेरे को सपना में दर्शन दी थी। तो ऐसा कहानी से भी नहीं चलेगा। देश का कानून बोलेगा कि भैया जिस इंसान का ये पैसा था गलती से तुम्हारे पास आ गया, उसका लीगल अधिकार है, वो तुमसे पैसे ले सकता है। तो ये अधिकार कहाँ से मिला? Law imposes a contract upon the parties. कहने का मतलब है कि सामने वाला का राइट है पैसा लेने का और मेरा ऑब्लिगेशन है। तो जहां राइट आ जाए, जहां ऑब्लिगेशन आ जाए, तो एक तरीका से सिचुएशन बन जाता है जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट है। कौन बता रहा है कॉन्ट्रैक्ट है? लॉ बोल रहा है। अगर मैं पैसे देने से मना कर दूं तो बस मना कर, उसके बाद देख क्या होता है।
उसी प्रकार से अगर आपको किसी का खोया हुआ सामान मिल जाए और आप बोले ये तो मेरा है, तो नहीं चलेगा। तो ऐसे सिचुएशन को हम बोलते हैं क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट्स। ई कॉन्ट्रैक्ट्स तो हम समझ चुके हैं, जहाँ हम इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में डील कर रहे हैं, राइट। सो एक माउस के क्लिक करते के साथ कॉन्ट्रैक्ट हो गया। वेल, आज के लिए इतना ही। I am open to your questions.